दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी फास्ट ट्रैक की स्मार्ट वॉच को अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले तो आप इसको पावर ऑन करिए। ओके, तो यहाँ पर हम वॉच को पावर ऑन कर लेते हैं। पावर बटन दबाइए थोड़ी देर तक, तो ये यहाँ पर जो है पावर ऑन हो जाएगी। यहाँ पे इस टाइप से फास्ट ट्रैक का लोगो आपको दिखेगा और यहाँ पे इस टाइप से आपको वेलकम दिखा रहा होगा। ठीक है, साइड में स्क्रॉल करेंगे तो एक क्यूआर कोड आपको दिखाएगा। तो अब आपको करना क्या है, आप चाहें तो इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए, आपको कौन सा ऐप डाउनलोड करना है वो मिल जाएगा, आपको पता चल जाएगा। या फिर आप डायरेक्टली ऐप डाउनलोड कर लीजिए, हम आपको ऐप का नाम बता देते हैं। यहाँ पर आप जाइए गूगल प्ले स्टोर में, लिख करके सर्च करिए Fastrack reflex world app. Okay, ये वाला यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल अपने फोन में आप कर लीजिए। इसको डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इसको ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने आएगा कुछ इस टाइप का इंटरफेस। यहाँ पे आपको क्या करना है, स्किप टू साइन अप पे आप क्लिक करिए सिंपली। यहाँ पे आई हैव रेड इसको चेक करिए, यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक करिए। यहाँ पर आ, स्किप कर सकते हैं, स्किप दिस स्टेप. ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ओटीपी आएगा आपके नंबर पे, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। और ओटीपी डालने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना है और you are verified now इस टाइप से दिखाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे परमिशंस आपसे पूछेगा तो आप सिंपली अलाउ करिए परमिशंस को। ओके, यहाँ पे इसको अलाउ और उसका नियर बाई डिवाइसेस में यहाँ पे क्लिक करिए, परमिट पे क्लिक करिए, अलाउ पे क्लिक करिए, ये अलाउ हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जो इसमें ये दिखा रहा था आपको आ, स्कैन टू पेयर, ये जो क्यूआर कोड आपको वॉच में दिखा रहा है, यहाँ पे लाइट ऑन करेंगे, यहाँ पे साइड में स्क्रॉल करेंगे दिखाएगा। इसको आपको अपने फोन से स्कैन करना है। ओके, तो यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल स्कैन करते हैं। जैसे ही आप स्कैन करेंगे यहाँ पर इधर दिखाएगा कंफर्म टू पेयर का ऑप्शन। ठीक है, तो आप यहाँ पे टिक पे क्लिक करिए, पेयरिंग दिखाएगा इस टाइप से, पेयर्ड सक्सेसफुली इधर दिखाएगा और ये आपकी वॉच जो है आपके फोन से पेयर हो जाएगी, कनेक्ट हो जाएगी। अगर आपको कॉल वगैरह वाला फीचर इनेबल करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नोटिफिकेशन आया होगा ऊपर, ये देखिए आ, ये वाला पेयर रिक्वेस्ट का। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे पेयर एंड कनेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे उसके बाद पेयर पे क्लिक करना है। तो इस, ये जो है कॉल वाला फंक्शन है इसमें वो भी इनेबल हो जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।